Hello friends, Radhe Radhe, welcome back to my channel, जहाँ पर बातें करते हैं हम ऑल इन टॉपिक पर। तो गाइस, निर्जला एकादशी मैंने कैसे अपनी मनाई, ठाकुर जी का कैसे श्रृंगार किया, कैसे स्नान किया। तो यहाँ पर ठाकुर जी को करा रही हूँ पंचामृत से स्नान। देखिए दोनों ठाकुर जी यहाँ पर बैठे हुए हैं और मन के साथ मैंने यहाँ पर ठाकुर जी को पंचामृत से स्नान करा दिया है। और यहाँ पर सादे जल से स्नान करके गंगा जल मिला रखा था मैंने उसमें, और यहाँ पर ठाकुर जी का अंग पोषण हो रहा है। और ठाकुर जी ने आज जो है ग्रीन और येलो कलर की ड्रेस यहाँ पर पहनी है और ये ड्रेस ना बहुत सुंदर लगती है ठाकुर जी को पहना के, और मतलब मुझे भी बहुत अच्छे लगते हैं ठाकुर जी, और ठाकुर जी तो इसको बहुत खुश होकर के पहनते हैं। ये फेवरेट ड्रेस है जो मैंने अपने हाथों से ही बनाई थी ठाकुर जी के लिए, और ये देखिए कितने खुश हो रहे हैं ना। तो यहाँ पर मैंने अपनी राधा रानी को भी स्नान करा दिया था। तो देखिए राधा रानी का स्नान मैं वीडियो में नहीं दिखाती हूँ, आप समझ सकते हैं मुझे अच्छा नहीं लगता है, क्योंकि वो भी हमारी एक किशोरी जी लाडली हैं, अपनी बेटी ही हैं। और छोटे वाले लाला को भी मैंने यहाँ पर पोशाक पहना दी है। तो तीनों को मैंने यहाँ पर एक ही तरह की पोशाक पहनाई है, तीनों ने एक ही जैसी पोशाक, एक ही जैसी पोशाक पहनाने की कोशिश करती हूँ और पहनाती भी मैं उनको एक जैसी ही पोशाक हूँ। और अब मैं इनका कर देती हूँ श्रृंगार, जैसे कि राधा रानी तो श्रृंगार खुश होके कराती हैं। और ये मैंने उनका मंगलसूत्र पहना दिया, रानी हार भी पहना दिया है और कितना खूबसूरत लग रहा है ना। तो जैसा श्रृंगार वो मुझसे करवाना चाहती हैं, जैसा उनको अच्छा लगता है, उसी तरीके से उनकी आज्ञा लेकर मैं उनका श्रृंगार कर देती हूँ। तो यहाँ पर भी जो अपने ठाकुर जी हैं उनको भी पहना रही हूँ उनका कंठहार, छोटे वाले लाला को भी पहना दूँगी। और इनका जो कंगन है, मतलब सारी चीज़ें जो श्रृंगार में आती हैं वो मैं उनको पहना दूँगी। तो यहाँ पर छोटे वाले लाला भी ना बहुत खुश होकर के पहन रहे हैं। और ये कुछ ज़्यादा ही छोटे हैं, मैं कितनी भी छोटी इनकी चीज़ ले लूँ पता नहीं मेरे को बड़ी ही लगती है, जितनी भी छोटी ले लूँ उतनी बड़ी लगती है। और निर्जला एकादशी गाइस मेरी इतनी अच्छी गई ना, मैं आपको कह नहीं सकती हूँ, मुझे बिल्कुल भी एहसास नहीं हुआ कि भाई पानी नहीं पिया या फिर कोई फलाहार नहीं लिया या दूध जूस कुछ भी नहीं लिया। और बहुत अच्छे से मेरी यहाँ पर निर्जला एकादशी मनी है। और ये देखिए तीनों के तीनों अच्छे तरीके से रेडी हो गए हैं और देखिए कितनी सुंदर पगड़ी लग रही है ना, ठाकुर जी के स्माइल कर रहे हैं। राधा रानी को भी आज मैंने चंद्रिका लगाई है, विशेष इनका श्रृंगार किया है। ये देखिएगा ना कितनी प्यारी लग रही है ना, और दुपट्टा भी उनको उड़ा दिया है। अब साथ में जो निर्जला एकादशी होती है उसमें यहाँ पर हमारे यहाँ पर पेंडे यानी कि घड़े का जो दान किया जाता है वो मैंने अपने घर के मंदिर में ही भर के रखा हुआ है। साथ में इसके ऊपर चीनी भर के रखी है, क्योंकि चावल तो भर के रख नहीं सकते, एकादशी है। साथ में यहाँ पर पंडित जी रहते हैं, उनके लिए भी मैंने निकाला है और पंखे का दान। साथ में जो ऋतु अनुसार फल हैं वो भी मैंने ठाकुर जी को भोग में लगा दिए हैं। और यहाँ पर मैं कलश में कलावा बांध रही हूँ, क्योंकि खाली कलश को नहीं रखा जाता है।
तो ये तो जो दान है, जो भी आपसे बनता है, वो तो मंदिर में दिया ही जाता है। तो यहाँ पर मैंने इस तरीके से कलश स्थापना की और संकल्प लिया कि आज मैं बिल्कुल भी जल नहीं लूँगी और निर्जला एकादशी ही रखूँगी। तो यहाँ पर हमारी गाइस पूजा भी हो गई है, पूजा मैंने कर ली है और मंदिर में ही ठाकुर जी को विराजमान कर दिया था। पूजा के समय तो मैं मंदिर में ही बैठाती हूँ, बाकी बाहर ठाकुर जी अपने सिंहासन पर ही बैठते हैं। तो यहाँ पर छोटा सा हवन भी हमने किया, क्योंकि देखो हवन करना बहुत ज़रूरी होता है। तो गाइज़ तो छोटी सी पूजा मैंने ऐसे की, भागवत भी ली, पूरे दिन भजन कीर्तन में भी रहे हम।
तो गाइज़ कैसी लगी वीडियो? वीडियो अच्छी लगी है लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत।